एपिसोड के शुरू में दिखाया जाता है कि जो कूरो होता है वो लूफी पर शाकुशी अटैक करता है और तभी जो लूफी होता है वो अपने डेविल फ्रूट की शक्ति से उसका जो शाकुशी अटैक होता है उसे रोक लेता है और वो उसे पकड़ के रखता है और वो उससे कहता है कि मैंने तुम्हारा शाकुशी अटैक फेल कर दिया। वो कहता है कि अब तुम्हारा प्लान भी कभी कामयाब नहीं होगा और तभी जो पायरेट होते हैं वो कहते हैं कि अगर ये लड़का जीत गया तो हम शायद बच जाएँगे। और इस सीन में दिखाया जाता है कि जो जंगो होता है वो मिसकाया को मारने ही वाला होता है और तभी पीछे से जो बच्चे होते हैं वो उसे रोकने के लिए आते हैं, पर जो जंगो है वो उन्हें लात मार के वहाँ से उड़ा देता है और जो ज़ोरो होता है वो एकदम भागता हुआ आ रहा होता है मिसकाया को बचाने के लिए और जो जंगो होता है वो उससे कहता है कि तुम लेट हो गए हो। ज़ोरो होता है वो अपनी कटाना से एक पेड़ को काटता है और तभी जो उसॉप होता है वो कहता है कि अब काम बन जाएगा। जंगो बोलता है कि इससे कुछ भी नहीं होगा और तभी जो ज़ोरो होता है वो हंसता है और तभी सीन चेंज होता है और यहाँ पर दिखाते हैं कि जो पायरेट होते हैं वो लूफी को चेयर करने लगते हैं और जो लूफी होता है वो लड़ रहा होता है और वो पायरेट्स की बात सुनता है और वो एकदम उनके पास जाता है अपनी गर्दन को लंबा करके और वो उनसे कहता है कि तुम्हें मुझे ऐसे चेयर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर जो उसॉप होता है वो अपनी गुलेर निकालता है और वो जंगो की तरफ मारने जा रहा होता है और जो उसके तीनों दोस्त होते हैं वो कहते हैं कि कैप्टन आ गए और तभी जो उसॉप होता है वो उसे वो गुलेर से मार देता है और जंगो वहीं के वहीं गिर जाता है। और यहाँ पर जो लूफी होता है वो एकदम से आ रहा होता है और वो उससे कहता है कि तुम्हारा प्लान फेल हो गया। और जो कूरो होता है वो सोचता है कि मेरा प्लान कभी भी फेल नहीं हो सकता क्योंकि मैंने तीन साल इसके लिए मेहनत करी है। और तभी जो लूफी होता है वो उसके पास आता है और वो उसे एकदम मार देता है और जो लूफी होता है वो कूरो को यहाँ पर हरा देता है। और यहाँ पर जो पायरेट होते हैं वो बहुत ज़्यादा चौंक जाते हैं कि उसने अकेले ही कैप्टन कूरो को हरा दिया और वो उनसे पूछते हैं कि तुम हो कौन और तुमने उसे कैसे हरा दिया। लूफी बोलता है कि मेरा नाम है मंकी डी लूफी और मैं ऐसे पायरेट से कभी भी नहीं हारूंगा जो अपना नाम खुद से मिटाना चाहता हो। वो कहता है कि एक पायरेट का नाम तभी मिटता है तब वो मरता है। जो पायरेट होते हैं वो बोलते हैं कि हमने इससे पहले ये नाम नहीं सुना था और जो लूफी होता है वो उनसे कहता है कि अब से इस नाम को याद रखना क्योंकि ये नाम बहुत ही जल्दी फेमस होने वाला है, क्योंकि मैं बनूंगा पायरेट किंग। और जो लूफी होता है वो उन पायरेट की तरफ कैप्टन गुरु को फेंकता है और वो उससे कहता है कि इसे ले जाओ और यहाँ पर कभी भी वापस मत आना। और जो पायरेट होते हैं वो उसे लेकर वहाँ से भाग रहे होते हैं। और तभी जो नामी होती है वो लूफी के पास आती है और जो लूफी होता है वो शांत खड़ा होता है और तभी जो लूफी है वो नामी के ऊपर गिरता है और जो नामी है वो उससे कहती है कि तुम बहुत अच्छा लड़े। जो नामी होती है वो लूफी से पूछती है कि तुम उस पर इतना गुस्सा क्यों थे, तो जो लूफी है वो कहता है कि वो अपने साथियों को ही मारना चाहता था और वो बहुत ही ज़्यादा बुरा है।
तो जो नामी होती है वो कहती है कि सारे के सारे पायरेट ऐसे ही होते हैं। लूफी उसकी तरफ देखता है और वो कहता है कि पर मैं ऐसा कभी भी नहीं बनूंगा। और वो उससे कहता है कि मुझे बहुत ही ज़्यादा भूख लगी है और मुझे मीट खाना है। और जो नामी होती है वो उसकी टोपी उसी पर मार देती है। यहाँ पर जो उसॉप होता है वो उन तीनों से और मिसकाया से कहता है, क्या तुम ये बातें सीक्रेट रख सकते हो? तो जो बच्चे होते हैं वो कहते हैं कि हम ये कभी भी सीक्रेट नहीं रखेंगे, क्योंकि आपने अपनी जान लगा दी थी इस विलेज को बचाने के लिए। और वो कहते हैं कि हमने भी अपनी जान लगाई है इस विलेज को बचाने के लिए, इसलिए हम इसे कभी भी सीक्रेट नहीं रखेंगे। और जो काया होती है वो उसॉप से कहती है कि तुम्हें इसे सीक्रेट नहीं रखना चाहिए और तुम्हें सारे विलेज को बता देना चाहिए कि तुमने ही हमें बचाया है। उसॉप बोलता है कि अगर हमने ये बात उन्हें बता भी दी तो वो हमारा यकीन ही नहीं करेंगे, और अगर उन्हें यकीन कर लिया तो वो बहुत ज़्यादा डर जाएंगे, क्योंकि इस विलेज में बहुत सालों से कोई भी पायरेट नहीं आया है। और अगर उन्हें अब पता चला कि यहाँ पर पायरेट हमला करने वाले थे तो ये बहुत ही बुरा होगा। और इसलिए मैंने ये सोचा है कि तुम में से कोई भी ना बताए कि यहाँ पर पायरेट आए थे। तो जो बच्चे होते हैं वो कहते हैं कि ठीक है कैप्टन, हम किसी को भी नहीं बताएंगे। उसॉप होता है वो मिसकाया से पूछता है, तो जो मिसकाया होती हैं वो कहती हैं कि मैं भी किसी को नहीं बताऊंगी। और यहाँ पर सारे के सारे जो विलेज वाले होते हैं वो सोच रहे होते हैं कि उसॉप अभी तक क्यों नहीं आया। और यहाँ पर एक विलेज वाला कहता है कि मुझे लग रहा है कि उसॉप बहुत ही कल दुखी था। यहाँ पर एक बच्चा होता है वो अपनी मम्मी से पूछता है कि वो झूठ बोलने वाला अभी तक क्यों नहीं आया, तो उसकी मम्मी बोलती है कि वो आ ही रहा होगा। और तभी यहाँ पर एक और विलेजर होता है, वो कहता है कि मैंने शायद उसे ज़्यादा ही मार दिया इसलिए वो आज नहीं आया। और तभी सामने से एक लेडी बोलती है कि वो आ ही रहा होगा। यहाँ पर जो उसॉप होता है वो उन तीनों से थैंक यू बोल रहा होता है और वो कहता है कि अगर तुम लोग नहीं होते तो वो पक्का अब तक हमला भी कर देते। तो जो ज़ोरो होता है वो उससे कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, और वो कहता है कि तुमने ही पहले उन्हें रोका था, अगर तुम उन्हें नहीं रोकते तो हम भी कुछ नहीं कर पाते। तो जो लूफी है वो कहता है कि हाँ वो बिल्कुल सही कह रहा है, अगर तुम पहले नहीं रोकते तो हम कुछ भी नहीं कर पाते। तो जो नामी है वो कहती है कि मुझे इससे क्या मतलब, मुझे तो उनका सारा का सारा खजाना मिल गया। जो उसॉप होता है वो हंसता है और वो कहता है कि मैंने कुछ डिसीज़न लिया है। और जो लूफी होता है वो उसकी तरफ देखता है। और तभी सीन चेंज होता है और यहाँ पर जो उसॉप होता है वो अपने तीनों दोस्त के साथ वहाँ पर बैठा होता है और उसके तीनों दोस्त जो होते हैं वो उससे पूछते हैं कि आपने हमें यहाँ पर क्यों बुलाया है। जो उसॉप होता है वो उनसे कहता है कि तुम बहुत ही अच्छा लड़े। उसके दोस्त बोलते हैं कि ऐसा नहीं है, आप हमसे ज़्यादा अच्छा लड़े थे। तो जो उसॉप होता है वो कहता है कि ये अब तक की हमारी सबसे बड़ी फाइट थी। तो उसके जो दोस्त होते हैं वो बोलते हैं कि हाँ आप बिल्कुल सही कह रहे हो। और वो कहता है कि इस फाइट के बाद मैंने एक डिसीज़न लिया है कि मैं बनूंगा एक समुद्री पायरेट, क्योंकि जब मैंने उन्हें देखा तब मुझे अंदर से लगा कि मुझे भी एक पायरेट होना चाहिए, इसलिए मैं बनूंगा एक समुद्री पायरेट। और इसकी असली वजह ये है क्योंकि ये फ्लैग और ये समुद्र मुझे बुला रहा है। उसके जो दोस्त होते हैं वो उससे कहते हैं कि आप हमसे झूठ मत बोलो और वो कहते हैं कि हमें पता है आप झूठ बोल रहे हो और वो कहते हैं कि अगर आप सच बोल रहे हो तो आपने कभी भी हमारे बारे में नहीं सोचा कि हमारी गैंग का क्या होगा और आप विलेज वाले लोगों से क्या कहेंगे। उसॉप बोलता है कि मैं बिल्कुल सच बोल रहा हूँ और मैं विलेज वाले लोगों को बताऊँगा ही नहीं कि मैं जा रहा हूँ। और जो उसॉप होता है वो उनसे कहता है, क्या तुम भूल गए कि हम कैसे मिले थे? और यहाँ पर जो उसॉप होता है वो अपना फ्लैग यहाँ पर उसने लगाया होता है और तभी तीन जो बच्चे होते हैं वो वहाँ से आते हैं और वो उससे बोलते हैं कि तुम तो बहुत ही ज़्यादा फेमस हो। तो जो उसॉप होता है वो कहता है कि मैं इतना भी फेमस नहीं हूँ। तो जो तीनों बच्चे होते हैं उनमें से एक बच्चा कहता है कि इसे सब झूठा उसॉप कहते हैं। उसॉप उन तीनों से कहता है कि आज से तुम मेरे क्रू में हो और तुम्हें मेरे क्रू में आना ही पड़ेगा। तो उसके जो तीनों दोस्त होते हैं वो उसकी तरफ देखते हैं और वो कहते हैं क्या हमें भी आना पड़ेगा? तो जो उसॉप होता है वो कहता है कि हाँ तुम्हें आना ही पड़ेगा। और जो उसॉप है वो रो रहा होता है और वो कहता है क्या तुम वो सब भूल गए कि कैसे हमने इस विलेज से जो राक्षस और जो ड्रैगन है उन्हें कैसे करके भगाया था। और यहाँ पर जो उसॉप होता है वो निशाना लगा रहा होता है और उसके जो दोस्त हैं वो बोलते हैं कि ये कैप्टन उसॉप आप तो महान हो। और उसके जो दोस्त होते हैं वो उससे कहते हैं कि आप हमें ये वाली बातें क्यों याद दिला रहे हो, और वो रोने लगते हैं। और जो उसॉप होता है वो पीछे मुड़ता है और वो कहता है कि तुम लोग क्या-क्या बनना चाहते हो। उनमें से एक बोलता है कि मैं अपना होटल खुलवाऊंगा, दूसरा बोलता है कि मैं एक कारपेंटर बनना चाहता हूँ, और जो लास्ट जो ओनियन होता है वो कहता है कि मैं एक राइटर बनना चाहता हूँ। उसॉप कहता है तो फिर तुम मुझसे वादा करो कि तुम आज से ही अपने जो भी तुम्हें बनना है उस पर फोकस करोगे और तुम उसे हासिल भी करोगे। और जो उसके तीनों दोस्त होते हैं वो रोने लगते हैं। और जो उसॉप होता है वो कहता है कि आज से ही हमारा जो पायरेट का ग्रुप है वो बंद होता है और वो भी रो रहा होता है। फिर यहाँ पर खाने की दुकान दिखाई जाती है जहाँ पर जो लूफी होता है वो खाना खा रहा होता है। और यहाँ पर जो ज़ोरो होता है वो उससे कहता है कि तुमने बहुत ज़्यादा खाना खा चुके हो तो अब हम यहाँ से चलते हैं। तो जो लूफी होता है वो कहता है कि ठीक है। और तभी बाहर से जो मिसकाया होती हैं वो अंदर आती हैं। तो जो नामी होती है वो उससे पूछती है क्या तुम ठीक हो? तो जो मिसकाया होती है वो कहती है कि हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ क्योंकि उसॉप ने मुझे बहुत ज़्यादा हिम्मत दी है। मिसकाया होती है वो उनसे कहती है कि तुमने हमारी बहुत ज़्यादा हेल्प करी है और इस विलेज को भी तुमने बचाया है, इसलिए मैं तुम्हें एक तोहफ़ा देने वाली हूँ और तुम इस तोहफ़े के लिए मना मत करना। फिर यहाँ पर उसॉप का घर दिखाया जाता है जहाँ पर जो उसॉप होता है वो पैकिंग कर रहा होता है और वो सारा का सारा सामान रख लेता है।
और तब वो अपने घर को देखता है और वो कहता है कि ये अब मैं इस घर को बहुत ही दिनों बाद ही देखूँगा। तभी वो मिसकाया के घर को देखता है और वो कहता है कि अब मैं मिसकाया के घर को भी बहुत दिनों बाद ही देखूँगा। और तभी वो घर से बाहर निकलता है, पर उसका जो बैग होता है वो बहुत ज़्यादा बड़ा होता है, इसलिए उसका जो बैग होता है वो वहाँ गेट पर ही फंस जाता है और वो थोड़ा सा और ताकत लगाता है और तभी जो उसका गेट होता है वो ही उखड़ के बाहर आ जाता है और वो वहाँ से गिरता हुआ जा रहा होता है अपने बैग के साथ। और जो मिसकाया होती हैं उनका जो गिफ्ट होता है वो होता है एक शिप, और वो उस गिफ्ट को देती हैं लूफी, नामी और ज़ोरो को। तो वो तीनों बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं और जो लूफी होता है वो कुछ ज़्यादा ही खुश हो जाता है और वो कहता है कि ये शिप तो बहुत ही ज़्यादा बड़ी है और वो कहता है कि इसका आगे वाला पोर्शन तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा और वो मिसकाया को थैंक यू बोलता है। तभी जो ज़ोरो होता है वो देखता है कि ऊपर से जो उसॉप है वो आ रहा है और वो कहता है कि अगर वो ऐसे ही आता रहा तो वो शिप से टकरा जाएगा और जो शिप है वो टूट जाएगी। और वो लूफी से कहता है कि चलो उसे रोकते हैं और जो लूफी और ज़ोरो होते हैं वो अपनी लात से उसे रोकते हैं और जो लात होती है वो सीधा जाकर उसॉप के मुंह पर लगती है और जो उसॉप होता है वो वहाँ पर रुक जाता है। यहाँ पर जो मिसकाया होती हैं वो उसॉप से पूछती हैं क्या तुम भी जा रहे हो, तो जो उसॉप होता है वो कहता है कि हाँ मैं भी जा रहा हूँ और वो कहता है उनसे कि क्या तुम मुझे रोकोगी नहीं, तो जो मिसकाया होती है वो कहती है कि मैं तुम्हें नहीं रोकूंगी क्योंकि ये तुम्हारा सपना है। जो उसॉप होता है वो उनसे कहता है कि हाँ ये मेरा सपना है और वो कहता है कि जब भी मैं वापस आऊँगा तो मैं तुम्हें बहुत सारी कहानियाँ सुनाऊंगा क्योंकि ऐसे मैंने पायरेट्स को मारा। तो जो मिसकाया होती हैं वो कहती हैं कि हाँ ठीक है। और तभी जो उसॉप होता है वो उससे कहता है कि तुम मुझे भूलना मत और तभी जो उसॉप होता है वो उन सबसे भी कहता है कि तुम भी मुझे मत भूलना। तो जो लूफी होता है वो उससे पूछता है कि क्यों, तो जो उसॉप होता है वो कहता है कि तुम तो बहुत ही ज़्यादा बुद्धू हो। तो जो ज़ोरो होता है वो कहता है कि तुम हमारे साथ ही तो चल रहे हो। तो जो उसॉप होता है वो कहता है कि नहीं मैं तो अलग ही जा रहा था। तो जो ज़ोरो होता है वो कहता है कि जल्दी से ऊपर आ जाओ। उसॉप होता है वो कहता है कि मतलब मैं तुम्हारे साथ रहूँगा। जो लूफी होता है वो कहता है कि जल्दी से ऊपर आ जाओ। तो जो उसॉप होता है वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है कि वो उनके साथ जा रहा है। और यहाँ पर वो सब अपनी शिप से निकल जाते हैं और ये सब जो छोटे बच्चे होते हैं वो देख रहे होते हैं और वो कहते हैं कि कैप्टन उसॉप तो जा रहे हैं और वो कहते हैं कि पर वो उन लोगों के साथ हैं जो बहुत ही ज़्यादा ताकतवर हैं, इसलिए वो सुरक्षित ही रहेंगे। उनमें से एक बोलता है कि अब हमारे ग्रुप का क्या होगा, तो जो दूसरा है वो कहता है कि मेरे पास एक आइडिया है। यहाँ पर जो मिसकाया और उसका जो दूसरा वाला नौकर होता है वो यहाँ पर होते हैं और जो मिसकाया होती हैं वो रो रही होती हैं और जो उसका नौकर होता है वो कहता है कि उसॉप बहुत ही अच्छा है और वो उससे कहता है कि मैंने उसके बारे में बहुत सारी जानकारी इकट्ठी करी है लोगों से। यहाँ पर जो उसॉप होता है वो भागता हुआ जा रहा होता है और वो चीख रहा होता है कि जो पायरेट हैं वो आ गए।
और वो अपनी माँ के पास जाता है जो बहुत ही ज़्यादा बीमार रहती हैं और वो अपनी माँ से जाकर कहता है कि जो पापा हैं वो आ गए हैं। तो जो उसकी माँ होती हैं वो उससे कहती हैं कि तुम मुझसे झूठ मत बोलो, मुझे पता है कि तुम झूठ बोल रहे हो। तो जो उसॉप होता है वो उससे कहता है कि पर पापा एक ना एक दिन ज़रूर आएंगे। और जो उसकी माँ होती हैं वो उससे कहती हैं कि वो अब नहीं आएंगे और वो कहती हैं कि पर मुझे उन पर बहुत ज़्यादा गर्व है कि वो एक पायरेट है। जो उसॉप होता है वो रोता है और वो कहता है कि मुझे भी बहुत ज़्यादा गर्व है कि वो एक पायरेट है। उसकी माँ उससे कहती हैं कि तुम भी उन्हीं की तरह बहादुर बनना। तो जो उसॉप होता है वो कहता है कि हाँ, मैं उन्हीं की तरह बहादुर बनूंगा। और उसका जो नौकर होता है वो कहता है कि उसकी माँ के मरने के बाद भी उसे यही लगता था कि उसके पापा कभी ना कभी ज़रूर आएंगे और एक शिप वहाँ से ज़रूर आएगी। तो इसलिए वो अपनी संतुष्टि के लिए रोज़ जाकर विलेज में यही कहता है कि जो पायरेट हैं वो आ गए हैं। और जो नौकर होता है वो मिस काया से कहता है कि आपको भी उसकी तरह बहुत ज़्यादा मजबूत बनना पड़ेगा। तो जो मिस काया है वो कहती हैं कि हाँ, मैं वैसा बनूंगी। और तभी यहाँ शिप का दिखाया जाता है जहाँ पर लूफी, नामी, उसॉप और जो ज़ोरो होते हैं वो पार्टी कर रहे होते हैं। यहाँ पर विलेज का दिखाया जाता है जहाँ पर तीनों बच्चे जो होते हैं वो खड़े होते हैं और वो कहते हैं कि अब हम भी उसॉप की तराई करेंगे। और वो चीखते हुए जा रहे होते हैं कि जो पायरेट हैं और वो आ गए हैं।